हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग बात करते हैं कि कैसे हम लोग जो हमारा mahatet maths का पेपर है उसके अंदर 20 से ज़्यादा मार्क्स कैसे हासिल करेंगे। तो कुछ बातें आपको ध्यान रखना है अगर आपको मार्क्स हासिल करना है तो। सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर जो पेपर है उसको अच्छे से करना है, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर आपको 2 से 3 बार करना है, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर अगर आप 2 से 3 बार करोगे तो ही आपको चांसेस है कि आपका मार्क्स 20 प्लस हासिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमने जो इसका पीडीएफ आपको सेंड किया है अलग-अलग ग्रुप में, है ना, जो हमारा जो टेलीग्राम लिंक है उसमें सेंड कर दिया है पीडीएफ फाइल। आप वहाँ से पीडीएफ फाइल निकालिए और वो जो क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन को आप सॉल्व करिए, ठीक है। कुछ क्वेश्चन जो रिपीट हुए उसको आपको देखना है, उसको समझना है कैसे करना है। जहाँ पे आपको बेसिक पॉइंट नहीं समझ में आ रहा उसको दोबारा करना है, ठीक है। ये बातें आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात, आपको एग्जाम के अंदर जो मैथ्स का पेपर है सबसे आखिर में करना है, ठीक है। बाकी पेपर पहले करना है, मैथ्स का पेपर आखिर में करना है। जब आपको मैथ्स का पेपर सॉल्व करना रहेगा तो आप ध्यान देना कि आप जब स्टार्ट करोगे तो आप देखना वो जो आसान आसान सवाल है वो पहले करना, जो टफ है वो क्वेश्चन आपको नहीं करना है, वो क्वेश्चन आपको बाद में करना है। तो आपको पेपर कैसे स्टार्ट करना है, एक बार पहले पूरा स्टार्ट करना है, ठीक है। पूरा स्टार्ट करने के बाद जो आसान आसान क्वेश्चन है उसको पहले करना है, फिर सेकंड राउंड मारना है, ठीक है। पहले एक राउंड आपने मार लिया, जो भी 8-10 क्वेश्चन कर लिया, फिर उसके बाद सेकंड राउंड मारना है और सेकंड राउंड के अंदर आपको जो जो मुश्किल है, थोड़ा सा आप लगता है कि आप एफर्ट डाल के थोड़ा कर सकते हो, फिर वो ट्राई करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पेपर सॉल्व करना है। अब देखो एक पैटर्न के हिसाब से फॉलो करना है। क्यों हम लोग ऐसे क्या करते हैं कि हम लोग एक लाइन से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, फिर क्या होता है कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन आ जाता है और डिफिकल्ट क्वेश्चन आने के बाद हम लोग क्या करते हैं, वहाँ फंस जाते हैं और उसके वजह से हम नर्वस हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा नुकसान बाकी क्वेश्चन के ऊपर होता है। यानी जो क्वेश्चन हमें आने वाला भी रहता है हम वो क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं। इसलिए आपको क्या करना है, आपको जो पहले आसान आसान लगेगा वो करने का है, फिर उसके बाद मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन की तरफ जाने का है, फिर टफ लेवल के क्वेश्चन की तरफ जाने का है, है ना। इससे क्या होगा, तुम्हारा टाइम भी बचेगा और क्वेश्चन आसानी से हो जाएंगे। और एक बात और याद रखना है कि आपको जहाँ लगे कि मैं ये क्वेश्चन में फंस रहा हूँ तो फ़ौरन उसको छोड़ के आगे बढ़ जाओ, वहाँ पर टाइम वेस्ट मत करो, टाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरी बात, आप अगर घर पे जो भी प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करोगे तो मैथ्स के जो पेपर सॉल्व करोगे तो वहाँ पे आप टाइमर लगा लो, ठीक है। आपको कितना टाइम है, देखो एग्जाम में कितना टाइम है आप उसके हिसाब से लेके चलो, है ना। मैथ्स के 30 क्वेश्चन है तो 30 क्वेश्चन के लिए आप 45 मिनट ले लो, उससे ज़्यादा मत लो, है ना। 45 मिनट में आप ट्राई करो कि 30 क्वेश्चन आराम से आपका हो जाए, ठीक है। तो आपको टाइमर लगा के सॉल्व करना है सारे पेपर, जो प्रीवियस ईयर पेपर है वो भी टाइमर लगा के सॉल्व करना है। तो आपके लिए इतना ही आज था हमारी तरफ से, ठीक है। तो आप ट्राई करिए, मेहनत करते रहिए, हार्डवर्क ज़रूरी है। अगर आप अभी भी हार्डवर्क स्टार्ट नहीं किए तो हार्डवर्क करिए, कम से कम डेली 4 से 5 घंटा पढ़िए, तभी आपका रिजल्ट अच्छा आ सकता है, ठीक है। तो मेहनत करेंगे आप तभी तो फल मिलेगा ना। तो अपनी तरफ से ट्राई करते रहिए, मेहनत करते रहिए और इंशाअल्लाह इसका जज़ा आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।